Hello my dear passionate NEET aspirants, welcome back to Magnet Brains IIT JEE NEET. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज, आपकी बायोलॉजी मेंटर। और आज के सेशन में मैं लेकर आई हूं class 11th NEET biology chapter 4 that is animal kingdom के लिए बड़ा ही मजेदार नया सा एक टॉपिक। टॉपिक का नाम क्या है? डिवीजन पढ़ेंगे, division 2 that is Gnathostomata, super class 1 that is Pisces and the class 2 which is Chondrichthyes. इन इन सारे टॉपिक्स को आज हम डिस्कस करने वाले हैं, कौन किसके अंदर आता है, क्या फीचर्स होते हैं, क्या उनकी जो इंपॉर्टेंस है, कैरेक्टर्स हैं, सब कुछ आपको पता चलेगा आज के सेशन में। और सेशन के एंड तक जरूर रुके रहना, बहुत सारी अच्छी, बहुत सारी नई बातें आपको पता चलेंगी आज के इस सेशन में, ठीक है, with regard to the chapter. अब ये जो आपके लिए सारे सेशंस होते हैं ये आपको मिलते हैं magnet brains IIT JEE NEET के चैनल पर, जहां पर कुछ चैप्टर्स पढ़ने के बाद या फिर कुछ चैप्टर्स के वीडियोस देखने के बाद भी आपको कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना नहीं पड़ता है। आप अपनी पढ़ाई बिल्कुल 100% फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं, चाहे वो IIT JEE हो या हो नीट या हो फाउंडेशन, सारे ही courses 100% free of cost available है, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट टीचर्स के साथ। तो अब ये बात जो है ये तो है बहुत इंपॉर्टेंट बात, लेकिन और भी एक इंपॉर्टेंट बात है, वो क्या है आपको पता होना चाहिए ना कि हमारा नीट का कोर्स मॉड्यूल क्या है अगर हम नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि हमारा नीट का कोर्स मॉड्यूल क्या है। चलिए, तो सबसे पहले नीट के कोर्स मॉड्यूल में हम फोकस करते हैं टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन पर, यानी चैप्टर में दिए गए हर एक टॉपिक को हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। Then we have daily practice problem का पीडीएफ, यानी कि ये जो पीडीएफ है इसमें मिलते हैं आपको ढेर सारे क्वेश्चंस जिन्हें आप करते हैं solve for the particular topic. और ये आपको कहाँ मिलता है? सेशन आपने देख लिया, सेशन के एंड में, सेशन के डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पर एक लिंक होगी, उस लिंक पर क्लिक करो, वो डीपीपी की लिंक है। जैसे ही आप उसे क्लिक करेंगे डीपीपी आपके पास डाउनलोड हो जाएगी पीडीएफ फॉर्म में। बढ़िया मजेदार क्वेश्चंस लगाओ, अपना पूरा रिवीजन हो जाएगा उससे। और फिर आपको मिलता है उसी का डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम का सोल्यूशन वीडियो भी, जहां पर आपके क्वेश्चंस जो हैं वो क्लियर हो जाते हैं। Then we have chapter wise multiple choice question and the one more important session जहां पर साइंटिस्ट के बारे में हम डिस्कस करते हैं। अब देखो, हर बार साइंटिस्ट कोई ना कोई इन्वॉल्व होते ही हैं चैप्टर्स में, तो उसके लिए आपको कहीं भटकना ना पड़े, कहीं ढूंढना ना पड़े, तो मैं आपको अलग से एक सेशन दे देती हूँ चैप्टर के एंड में, जहां पर आपके पास होता है साइंटिस्ट की डिटेल्स, उनने क्या काम किया, कब काम किया, सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, आप इजीली उसे ग्रास्प कर सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। Then we have previous year question videos and the doubt solving session. Doubt आप फटाफट से भेजो और उसका आंसर आपको मिल जाएगा, तो आपके लिए पढ़ते पढ़ते आपके आंसर्स जो हैं वो आपको मिलते जाएंगे। तो this is a very good thing. And we have weekly test paper जो आप बहुत जल्दी सॉल्व करने वाले हैं, और गाइडेंस सेशन। अब ये गाइडेंस सेशंस क्या हैं? गाइडेंस सेशंस होते हैं बड़े ही इंपॉर्टेंट सेशंस जो आपको ये थ्रू आउट द जर्नी आपको प्रिपेयर करते हैं। यानी कि क्या क्या पता चलता है आपको कि भाई पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, नोट्स बायोलॉजी में कैसे बनाने चाहिए, how to prepare notes in biology, या फिर how to read NCERT More effectively. आप कैसे बहुत अच्छे से एनसीईआरटी रीड कर सकते हैं, या फिर what are the top 10 medical colleges जिन्हें आप टारगेट करके अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, what is the right time table for you, ये भी आपको पता चल जाता है। आप नाइट पर्सन हैं या आप मॉर्निंग पर्सन हैं, ये भी आपको पता चल जाता है। ये सारी चीज़ें जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको बोले, अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो फटाफट से जाइए, इन सेशन का नाम टाइप करिए, आगे टाइप करिए magnet brains IIT-JEE NEET, और आपको मिल जाएंगे ये सारे सेशंस जो आपकी जर्नी को और स्ट्रॉन्ग बना देते हैं। यानी कि आप हर तरीके से, वो बोलते हैं ना, शाम दाम दंड भेद, सारी चीज़ों से आपको तैयार कर देते हैं कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म करें। तो गाइडेंस सेशन में आपको इसके अलावा मिलता है जो भी एनटीए का इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट हो, जो भी नोटिफिकेशन हो, ट्रिक्स मिलती हैं, टिप्स मिलती हैं जो आपको प्रिपेयर करती हैं, क्वेश्चन सीरीज मिलती हैं जो आपको प्रिपेयर करती हैं। तो इसे तो बिल्कुल देखना ही देखना है, भूलना नहीं है। Then we have chapter wise one shot revision and the online test series. Apart from this we also have NCERT highlight summary session, यानी चैप्टर के एंड में एनसीईआरटी जो बुक है हमारी उसमें दी गई जो चैप्टर की हर एक समरी है उसे हम लाइन बाय लाइन रीड करते हैं और उसकी अंडरस्टैंडिंग भी क्रिएट करते हैं, क्योंकि बिना एनसीईआरटी के तो कुछ भी नहीं हो सकता। So now I think everything is clear to you, जो भी मैंने आपको नीट कोर्स मॉड्यूल के बारे में बताया। आइए अब हम सेशन के बारे में डिटेल में बात करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Gnathostomata के बारे में। Gnathostomata के बारे में मैं आपको बताऊं, इससे पहले मैं आपको बताती हूं, हमने वर्टिब्रेटा को, वर्टिब्रेट्स को दो पार्ट में डिवाइड किया था, एग्नाथा और Gnathostomata. एग्नाथा तो हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, साइक्लोस्टोमेटा। अब हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, किसके बारे में, एग्नाथा, एग्नाथा हो गया Gnathostomata के बारे में। तो Gnathostomata, ग्नैथो Gnathostomata जो होते हैं ये कैसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं? ये होते हैं वो ऑर्गेनिज्म जिनके पास जॉज प्रेजेंट होते हैं, अपर और लोअर बोन होती है माउथ के पास जो माउथ की ओपनिंग करवाती है। So they possess jaws, they have jaws, they have jaws, right. ये तो हम डिस्कस कर चुके थे। आइए अब हमने ये भी देखा था कि जो Gnathostomata है ये दो अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड किए गए, ठीक है। तो किस हिसाब से आपने इन्हें डिवाइड किया? एक हमने देखा कि वो कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके पास लिम्स प्रेजेंट है, तो एक हमने किया on the basis of limbs, ठीक है, लिम्स भी नहीं, लिम्स हम बाद में करेंगे, पहले फिन्स, ठीक है, पहला fins, on the basis of fins, fins के बेसिस पर। तो फिन्स के बेसिस पर हमारे पास दो टाइप्स थे। क्या दो टाइप्स हैं वो देखो जरा, ठीक है, one this and oh oh okay and another one is this. क्या क्या था देखो, Chondrichthyes Chondrichthyes and Osteichthyes, ठीक है, दोनों फिशेस हैं, यानी कि बेसिकली पाइसेस है ना। अब, अ, फिन्स के बेसिस पर भी हम इससे ले जाने से पहले, ये जो मैं आपको टाइप बता रही हूँ, इसमें ले जाने से पहले हमने क्या बोल दिया था, इसमें ले जाने से पहले हमने बोल दिया था कि भाई ये पाइसेस हैं, क्या कहलाती है ये, फिशेस कहलाती हैं, ठीक है। पाइसेस लिखना मैं भूल गई थी, पाइसेस कहलाती हैं। और फिर पाइसेस को हमने बोला भाई दो टाइप की हैं, पाइसेस को हमने बोला कि हमारे पास दो टाइप की पाइसेस हैं, ठीक है, क्या क्या, Chondrichthyes, Chondrichthyes and Osteichthyes, agreed, okay. तो ये हमने देखा कि Gnathostomata जिनके पास जॉस थे ना, उनको हमने देखा फिन्स हैं क्या, तो फिन्स हैं तो हमने कह दिया आप पाइसेस हो, और पाइसेस में भी कॉन्ड्रिक्थाइज और ऑस्ट्रिक्थाइज, ये बताया था मैंने। दूसरा हमने देखा था on the basis of limbs, on the basis of limbs, तो जिनके पास लिम्स होते थे उनको हम क्या कहते थे, टेट्रापोडा, उन्हें हम क्या कहते थे, टेट्रापोडा। टेट्रा का मतलब फोर, पोडा का मतलब लिम्स, तो चार पैर होंगे, चार लिम्स होंगे, तो वो हाथ हैं या पैर हैं, हैं तो वो लिम्स ही, तो दे हैव चार what limbs, tetrapod, tetra is for four and poda is for limbs. तो टेट्रापोड जो है वो फिर अलग-अलग टाइप के थे, हमने पढ़ा था, ठीक है, वो फिर अलग-अलग टाइप के थे, राइट। तो क्या-क्या थे, 1 2 3 एंड 4। Now start amphibia, तो amphibians, Aves, reptiles and mammals, alright. ये हमारे पास चार थे टेट्रापोड्स, है ना, these were the 4 tetrapods, ठीक है। आज के सेशन में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो मैं आपको बता देती हूं। आज के सेशन में हम पढ़ेंगे कि ग्नैथोस्टोम्स की क्या प्रॉपर्टी होती है, तो Gnathostomata पढ़ना है हमको आज के सेशन में। आज के सेशन में हम बात करेंगे पाइसेस के क्या कैरेक्टर्स हैं, और साथ ही में हम बात करेंगे कि कॉन्ड्रिक्थाइज जो होती हैं वो कैसे होते हैं, क्या होते हैं, उनके फीचर्स क्या हैं। यानी बेसिकली हम इन तीन ग्रुप्स को आज पढ़ने वाले हैं जो कहीं ना कहीं एक दूसरे से कनेक्टेड भी हैं। तो हम एक एक करके बात करेंगे भाई Gnathostomata में क्या-क्या कैरेक्टर्स हैं, पाइसेस में क्या-क्या कैरेक्टर्स हैं, और पाइसेस में भी कॉन्ड्रिक्थाइज के कैसे कैरेक्टर्स हैं। इसे हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। बाद में हम जाएंगे ऑस्ट्रिक्थाइज और फिर टेट्रापोडा, एम्फीबियंस, एव्स, रेप्टाइल्स और मैमल्स में। आई होप इतनी बात समझ में आ गई। आज का हमारा डिस्कशन का पॉइंट क्या रहेगा, Gnathostomata, Pisces and the Chondrichthyes. Is it clear to each and everyone? तो आपको पिक्चर अभी क्लियर हो गई। और ये ग्नैथोस्टोम्स कहां पर थे? They come under vertebrata. Vertebrata में दो टाइप्स थे ना, एग्नेथा जिसके पास जॉ नहीं है तो वो तो हम पढ़ चुके हैं पिछले सेशन में, और अब बारी है Gnathostomata की। फटाफट से ये एक आ, आप बना लीजिए कंटेंट, क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज हम, ठीक है। चलिए अब बात चालू करते हैं Gnathostomata की, ठीक। तो भाई Gnathostomata जो होते हैं ये बड़े एडवांस्ड होते हैं। एडवांस्ड क्यों बोल रहे हो मैम? इनमें हमें बहुत सारे नए, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स और अच्छे फीचर्स देखने को मिलते हैं। मैम नए और कॉम्प्लेक्स और अच्छे फीचर्स का क्या मतलब है? नए मतलब ऐसे कैरेक्टर्स जो अभी तक प्रेजेंट नहीं थे उन्हें हम देखेंगे, अभी तक हमने किसी फाइलम में नहीं पढ़े वो हम देखेंगे। दूसरा कॉम्प्लेक्स मैं तब बोलती हूँ जब कोई बहुत अच्छा काम करने लगे, कॉम्प्लेक्स लेवल पर काम करने लगे बॉडी, ठीक है। अदरवाइज तो भाई सिंपल ऑर्गेनिज्म जैसे कि बहुत ज़्यादा सिंपल है, सिंपल का मतलब ये है कि ना तो चलो ऑर्गन था, ऑर्गन सिस्टम था, लेकिन वहाँ पर सिंपल सिंपल काम हो रहे थे। भाई तुम हो तुम एक्सक्रीशन करा दो, तुम हो तुम रेस्पिरेशन करा दो, तुम हो तुम ये वाला काम करा दो, लोकोमोशन करा दो, तुम हो तुम डाइजेशन करा दो, बस ऐसे करके उनका पूरा सिस्टम चल गया। यहाँ पर आपको बहुत सारी नई चीज़ें जानने को मिलेंगी, ठीक है, in context to every character. अब आपको जैसे जैसे फाइलम मतलब मैं जैसे जैसे इस ग्रुप के ऑर्गेनिजम्स के बारे में आपको बताऊंगी तो आपको वैसे वैसी चीजें क्लियर होती जाएंगी। देखिए सबसे पहला क्या है, mouth has jaw hence it is named as Gnathostomata. Gnatha का तो मतलब ही होता है जॉज, ये तो मैं आपको बता चुकी हूँ, अभी हमने अभी मैंने बताया, हमने डिस्कस किया है। अब इनमें क्या होता है, embryonic notochord is usually replaced in adult by vertebral column. पिछले सेशन में भी हमने ऐसे ही कुछ देखा था कि इनकी जो एम्ब्रियोनिक नोटोकॉर्ड है, नोटोकॉर्ड बदल गई और किसमें कन्वर्ट हो गई, वर्टिब्रल कॉलम में। किसमें कन्वर्ट हो गई, वर्टिब्रल कॉलम में। यहीं पर मैं एक आपको बात बता देती हूं, मैंने अभी आपसे कहा, देखो इसको देखो, मैंने अभी आपसे कहा हम Gnathostomata की बात कर रहे हैं, हमने कहा कि Gnathostomata के पास जो नोटोकॉर्ड है, ध्यान से सुनना ये बात, जो नोटोकॉर्ड है वो चेंज हो गई वर्टिब्रल कॉलम में। वर्टिब्रल कॉलम में क्या होता है, ठीक है, वर्टिब्रल कॉलम में क्या होता है, वर्टिब्रल कॉलम में दो चीजें होती हैं, ठीक है, एक तो हमारा वर्टिब्रा और बीच में डिस्क होती है। आपने सुना है किसी किसी को वर्टिब्रल कॉलम में स्लिप डिस्क हो जाती है, वो डिस्क स्लिप हो जाती है। मैं आपको बताती हूँ वर्टिब्रल कॉलम में क्या चीजें होती हैं। एक तो होता है वर्टिब्रा, ठीक है, एक होता है वर्टिब्रा इस तरीके से, ठीक, और इन दोनों के बीच में एक डिस्क होती है, इन दोनों के बीच में यहां पर एक डिस्क होती है, ठीक। सबकी बॉडी में ऐसे वर्टिब्राज आपको देखने को मिलते हैं। दिस इज द डिस्क, ठीक, एंड ये क्या है, this is the वर्टिब्रा। ऐसे बहुत सारे होंगे, ठीक है। यानी कि यहां पर आपको फिर से एक डिस्क मिलेगी, यहां पर आपको फिर से एक डिस्क मिलेगी, यहां पर आपको फिर से एक डिस्क मिलेगी, और फिर इनके ऊपर ऊपर भी आपको क्या मिलेंगे, वर्टिब्रा मिलेंगे, इस तरीके से, ठीक, ऐसे वर्टिब्रा मिलेंगे, और यहां पर भी आपको वर्टिब्रा मिलेंगे, समझ गए, ठीक है। तो ये हमारी वर्टिब्रल कॉलम होती है जिसमें कुछ एक बोनी फीचर है। This is going to be bony and this is going to be made up of cartilage, this will be cartilaginous, cartilage की बनी हुई होगी, ठीक है। अब मैं ये क्यों बता रही हूं, क्योंकि आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो क्या है, Gnathostomata Pisces and Chondrichthyes. Gnathostomata में नोटोकॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम से चेंज हो जाती है, मान लिया हमने, ठीक है, कि अडल्ट होंगे तो वर्टिब्रल कॉलम मिलेगी, नोटोकॉर्ड नहीं मिलेगी। लेकिन वर्टिब्रल कॉलम किस चीज की बनी होती है, बोन की और कार्टिलेज की, अभी हमने देखा। पर मैं आपको यहीं पर ये चीज बता देती हूँ तो आपको कॉन्ड्रिक्थाइज और इजी हो जाएगा। कॉन्ड्रिक्थाइज क्या होती है, पाइसेस तो फिशेज हैं, पर कॉन्ड्रिक्थाइज क्या होती है, कार्टिलेजिनस फिशेज। ऑस्ट्रिक्थाइज क्या होती है, बोनी फिशेज। लेकिन जिसकी बॉडी कार्टिलेज की बनी है, जब उसकी नोटोकॉर्ड चेंज हुई होगी वर्टिब्रल कॉलम में, तो उसके पास तो बोनी स्ट्रक्चर नहीं रहेगा ना मैम? हाँ बिल्कुल नहीं रहेगा। क्या रहेगा, कार्टिलेज की ही बनी वर्टिब्रल कॉलम रहेगी। No bony structure is going to be present inside the Chondrichthyes, क्योंकि वो बॉडी ही उसकी किसकी बनी है, कार्टिलेज की बनी है। तो यहां पर क्या हुआ कि Gnathostomata का अगर हमने एक कैरेक्टर पढ़ा तो हमें ऑस्ट्रिक्थाइज का भी, कॉन्ड्रिक्थाइज का भी एक कैरेक्टर समझ में आ गया, और वो भी कंट्रोवर्शियल था, फिर भी समझ में आ गया कि कंट्रोवर्शियल क्यों था, क्योंकि भाई जो बॉडी में बोन ही नहीं है तो वर्टिब्रल कॉलम किसकी बनेगी, जो है उसी की बनेगी। घर में जो अवेलेबल होगा खाना उसी का बनाओगे ना, जो है ही नहीं उसको कहाँ से लेकर आओगे, खरीद के ला सकते हैं पर अब नहीं है रात को, तो क्या करोगे, जो है वही बनाओगे। तो कॉन्ड्रिक्थाइज में भी वर्टिब्रल कॉलम मिलती है, नोटोकॉर्ड चेंज हो चुकी है वर्टिब्रल कॉलम में, लेकिन ये वर्टिब्रल कॉलम किसकी बनी, कार्टिलेज की, ठीक है। तो Gnathostomata का बड़ा स्पेशल फीचर है कि नोटोकॉर्ड चेंज हो जाती है वर्टिब्रल कॉलम में, जिसमें जो प्रेजेंट होगा उस चीज की वर्टिब्रल कॉलम बन जाएगी, पर चेंज तो होगी वो वर्टिब्रल कॉलम में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेयर्ड फिन्स और लिम्स आर प्रेजेंट, ये तो हमने पिछली बार ही देख लिया था जब हम आ, वो पढ़ रहे थे, लैम्प्रे पढ़ रहे थे, है ना, मिक्साइन पढ़ रहे थे, तब हमने देखा था यार इनके पास जो फिन्स हैं वो पेयर्ड नहीं है, वो पेयर्ड नहीं है, अकेले अकेले हैं। अब यहाँ Gnathostomata में आपको पेयर्ड भी मिल जाएंगे, अनपेयर्ड भी, दोनों टाइप के मिलते हैं, है ना, घबराओ मत। तो पेयर्ड फिन्स ज्यादातर होते हैं, पर एक आध अनपेयर्ड भी मिल जाता है, है ना। बायोलॉजी या फिर साइंस जो होती है उसमें एक्सेप्शंस होते हैं और चीजें चेंज होती रहती हैं। तो फिशेस जो हैं उनके पास पेयर्ड और अनपेयर्ड दोनों फिन्स होते हैं, लेकिन जो मिक्साइन और लैम्प्रे हैं उनके पास पेयर्ड फिन्स कभी नहीं होते। So they are going to have limbs या फिर फिन्स मिलेंगे Gnathostomata में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, They have paired nostril, paired nostril मिलेंगे, पेयर्ड होंगे। कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड दोनों हो सकते हैं। कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड का मतलब क्या है? कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड, जैसे हम हैं ह्यूमंस, हम क्या हैं? वार्म ब्लडेड। बाहर कितनी भी ठंड हो जाए हमारी बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, बाहर कितनी भी गर्मी हो जाए हमारी बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। तो जिनकी बॉडी पर बाहर के टेम्परेचर का असर नहीं होता, जो अपना बॉडी टेम्परेचर, अ, चेंज नहीं होने देते, कांस्टेंट रखते हैं, वो वार्म ब्लडेड, और जो चेंज कर दें वो है कोल्ड ब्लडेड। इतनी बात समझ में आ गई? चलिए, Gnathostomata is divided into two super class, Pisces and Tetrapoda. ये मैं आपको बता चुकी हूँ, कहाँ बताया था ये मैंने अभी बताया था ना। Gnathostomata Pisces और टेट्रापोडा में डिवाइडेड है, तो आज हम पाइसेस की बात करने वाले हैं, ठीक है। ये तो बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया। चलिए पाइसेस के बारे में बात करें। पाइसेस बेसिकली, पाइसेस में क्या आता है? फिशेस आती हैं। क्या आती हैं? फिशेस आती हैं। पाइसेस यानी फिश, और जैसे ही फिश दिमाग में आती है सबसे पहली बात आती है मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, यानी कि ये है एक्वेटिक। ऑब्वियसली बाहर निकालो मर जाएगी, है ना। अब पानी के अंदर अगर ये एक्वेटिक हैं, पहले तो पाइसेस क्या होती हैं? फिशेस होती हैं। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ तो डर जाती है, बाहर निकालो मर जाती है, मतलब कि एक्वेटिक है। और अगर कोई ऑर्गेनिज्म एक्वेटिक है तो वो ब्रीथ किससे करेगा? उसके पास प्रेजेंट होंगे गिल्स। जितनी बातें आप जानते हो मैं सिर्फ वो लिख रही हूं, मैं कुछ नया नहीं लिख रही हूं, इस बात पर गौर करना तो आपको ये बहुत अच्छा याद होगा, ठीक है। ये सारी बातें आपको ऑलरेडी मालूम है, मैंने आपको कुछ नया नहीं बताया अभी तक, आगे बताऊंगी, है ना। तो जो याद है उसको तो हम एक बार पूरा स्ट्रॉन्ग कर लें। पाइसेस यानी फिशेस, फिशेस होती हैं एक्वेटिक, एक्वेटिक है तो पानी में सांस लेने के लिए उनके पास क्या होता है? गिल्स होते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि फिशेस में और मिक्साइन में क्या अंतर था। फिशेस के पास पेयर्ड फिन्स होते हैं, पेयर, पेयर में होते हैं दो दो, <coughs> लेकिन मिक्साइन और लैम्प्रे के पास एक कोई फिन होता था, पेयर नहीं होते थे। तो यहां लिख दूं कि पेयर्ड फिन्स है, वो भी आप पढ़ के आए हो। तो एक पॉइंट हो गया एक्वेटिक, दूसरा हो गया gills and they have paired fins, ठीक है, पेयर्ड फिन्स भी हैं इनके पास। इजी हो गया, इतना तो आपको जानते ही हो, मैंने कुछ नया नहीं बताया। चलिए इतना पढ़ लें। Superclass Pisces में क्या आता है? दे इंक्लूड ट्रू फिशेस, सचमुच की फिशेस हैं, कोई छलावा नहीं है, कोई धोखा नहीं है, ठीक है। अगर आप इसका नाम धोखा रख दोगे तो ये बुरा बिल्कुल नहीं मानेगी, बिल्कुल नाराज नहीं होगी, ठीक है। एंड दे आर एक्वेटिक, पानी में मछली रहती है। पेयर और अनपेयर्ड दोनों फिन्स मिल जाएंगे, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, पर पेयर्ड फिन इसका एक्सक्लूसिव कैरेक्टर है। हाँ, हो सकता है कि अनपेयर्ड भी प्रेजेंट हो, मैंने आपसे अभी बताया, हो सकता है कि अनपेयर्ड भी प्रेजेंट हो, पर पेयर तो होंगे, ये एक्सक्लूसिव कैरेक्टर है, क्योंकि अनपेयर्ड तो वहां पे भी थे myxine. Then respiration occurs typically by gills. सबको पता है कि गिल्स से ये जो फिशेस हैं ये ब्रीथ करती हैं। क्लियर? इसमें कोई किसी को दिक्कत तो नहीं है।
अब मुझसे किसी ने अभी इंटरैक्टिव सेशन जो हमने लिया था वहां पर मुझे किसी स्टूडेंट ने ये बोला, मैम नोट्स जो हैं वो हमारे बहुत लेंदी हो रहे हैं, है ना। तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि क्यों लेंदी हो रहे हैं। शायद आप सब कुछ लिख रहे होगे, बजाय इस बात के कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि लिखना क्या है। जैसे मैंने आपसे इस स्लाइड पर बोला था कि ये लिख लो, ठीक है, फिर ये वाली स्लाइड तो मैंने आपको पूरी समझा दी, इसमें मैंने आपसे कुछ लिखने को नहीं बोला, सिर्फ ये लिखने को बोला। फिर वर्टिब्रल कॉलम आप लिख के रख सकते हो, ठीक है, ये मैं आपको उसी स्लाइड में बता चुकी, इसलिए इसमें से नहीं लिखना। हाँ, ये पॉइंट लिख सकते हो कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड वाला। आगे बढ़ो तो आपके पास ये लिखा होना चाहिए, पाइसेस होती हैं फिशेस, फिशेस एक्वेटिक हैं, गिल्स हैं, पेयर्ड फिन्स और अनपेयर्ड फिन्स होंगे। इतना लिखने में नोट्स लेंदी नहीं होंगे, ठीक है। वैसे भी हम बहुत टू द पॉइंट चीजों को डिस्कस करते हैं, डिस्कस भले हम पूरा करते हैं पर लिखते टू द पॉइंट है, बाकी सारी चीजें दिमाग में स्टोर रखते हैं। चलिए, अब ये जो पाइसेस होती है ना फिशेस, इनके पास होती हैं आईज। इनके पास क्या होती है? आईज होती हैं। So it has a well developed nictitating membrane, eyelids are absent. ये क्या है मैडम निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, आपने क्या बता दिया? देखो ऐसा है कि अगर आप में से कभी ने, किसी ने स्विमिंग की है या किसी को स्विमिंग करते हुए देखा है, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि जब लोग स्विमिंग करने जाते हैं तो कुछ एक लगा लेते हैं अपनी आईज पर, ताकि उनकी आईज को कोई हार्म ना पहुंचे, अच्छे से सब दिखे, है ना। कुछ कवर लगा लेते हैं, कुछ गॉगल वगैरह लगा लेते हैं, लगाते हैं। इसी तरीके से ये जो फिशेज हैं इनके पास भी कवर होता है आईज में, ताकि क्योंकि उन्हें पूरे टाइम वाटर में रहना है, उनकी आईज को कोई आ, मतलब हार्म ना पहुंचे किसी भी चीज से पानी में पूरे टाइम रहने से, तो इसीलिए वहां पर एक कवर प्रेजेंट है which is called as nictitating membrane. हमारे पास भी निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है हमारी आईज में। आप आईज में अगर देखोगे तो यहाँ पर कॉर्नर में, ठीक है, मतलब अगर मैं आईज बनाऊं, ठीक है, अगर मैं आईज बनाऊं तो ऐसी आईज होती है हमारी, है ना, ऐसी आईज है, ठीक। अब हमारी आईज में आपने देखा होगा यहां पर कॉर्नर में कुछ रेड रेड होता है, ऐसा होता है। This is nictitating membrane, nictitating membrane. ये मैं अपनी बात कर रही हूं, ह्यूमंस की बात कर रही हूं, अपने बारे में बता रही हूं। हमारी जो निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन है ना वो कहलाती है वेस्टिजियल। वेस्टिजियल, ये छोटी सी एक इंफॉर्मेशन है, याद रह जाए बहुत अच्छी बात है, नहीं याद रहेगा कोई बात नहीं, दोबारा जहां पढ़ाना है वहां पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन हमारे पास भी है, लेकिन फिशेस के पास जो निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन है वो बढ़िया सी डेवलप्ड निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन है, ताकि उसकी आईज को कोई हार्म ना पहुंचे। अब समझ गए निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं किसके बारे में। Lateral line sense organs are present. Lateral line sense organs are present. Fishes के पास भी सेंस ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं।
हार्ट जो है वो टू चेम्बर्ड होता है, तो टू चेम्बर्ड में उसके पास क्या क्या होगा, one auricle one ventricle, option ही नहीं बचता है ना। टू चेम्बर्ड हार्ट है तो वन ऑरिकल वन वेंट्रिकल, ठीक। आगे बढ़ो, with sinus venosus and conus arteriosus, यही जो हमारे वो है हार्ट है उनके बारे में बताया है ना। एस शेप्ड होता है, वीनस हार्ट होता है, ठीक है। आ, मतलब आपको ये याद रखना है कि इसमें आपको क्या मिलेगा, one one atrium and one ventricle, ठीक है। मैं अभी इसको ड्रॉ करके भी आपको समझाऊंगी, है ना, एक बार ही पढ़ लो, जब एक, जब मैं ड्रॉ करूंगी तो आपको ये और रिवाइज हो जाएगा। And they have monocondylic skull, monocondylic skull होता है slimy glands present on the skin, skin पर कुछ स्लाइमी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, उसका भी मैं रीजन बताती हूँ अभी डायग्राम के साथ। चलिए इतना पढ़ लिया, डायग्राम से बात चालू करें, है ना। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, चलो किडनी कैसी होगी, मीजोनेफ्रिक, वो मैं आपको बता दूंगी, अमोनोटेलिक होंगे, एम्फियोलस। चलो अब हम बात करते हैं, पहले इतना लिख लो, अब मैं आपको सारी चीजें डायग्राम से समझाऊंगी और फिर आगे फिर से पढ़ाऊंगी हर बार की तरह, है ना, फिर से बताऊंगी मतलब। तो फटाफट से पहले ये नोट कर लो। चलिए ओके, अब मैं आपको पहले ये वाला पॉइंट समझा देती हूँ, ठीक है, फिर मैं आपको ये भी मैं डायग्राम से ही समझा रही हूँ, उसके बाद मैं आपको ये वाला समझाऊंगी, ठीक है, और फिर हम पूरा फिश का डायग्राम बनाएंगे। I hope nictitating membrane is clear to each and every student, all right. चलिए अब हम बात करते हैं, हार्ट जो है वो टू चेम्बर्ड है, यानी कि दो चेम्बर्ड, मैंने बोला एक एट्रियम एक वेंट्रिकल होगा, एस शेप्ड होगा, वीनस हार्ट होगा, साइनस वीनोसस और कोनस आर्टेरियोसस प्रेजेंट होगा। Now see what it is like, heart इनका कुछ ऐसा होता है, ठीक, हार्ट ऐसा होता है किसका, फिशेस का। आप बोलोगे मैम इसमें तो मुझे बहुत सारी चीजें दिख रही हैं, तो बहुत सारी चीजों के नाम भी समझो, ठीक है। साइनस वीनोसस और कोनस आर्टेरियोसस, साइनस वीनोसस होता है यहां, साइनस वीनोसस, ठीक है, और ऊपर ये वाला जो दिख रहा है ये है साइन, आ, ये कोनस आर्टेरियोसस, कोनस आर्टेरियोसस। मैम कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, बिल्कुल नहीं आएगा, एक मिनट रुक जाओ। मैंने बोला एक एट्रियम एक वेंट्रिकल है। Now see this is ventricle and this is atrium, ठीक है, और ब्लड का फ्लो देखो कैसा होता है। ब्लड जो है यहां से फिश की बॉडी से एंटर करता है, यहां से एंटर करता है, ब्लड ऐसे एंटर करेगा, ठीक है। तो ये कहां से आ रहा है, फिश की बॉडी से ब्लड आ रहा है, ठीक। फिर ब्लड जाएगा, सबसे पहले कहां जाता है हमारी बॉडी में भी, एट्रियम, उसके बाद वेंट्रिकल, तो पहले जाएगा एट्रियम, ठीक, एट्रियम से जाएगा वेंट्रिकल, वेंट्रिकल से जाएगा कोनस आर्टीरियोसस, कोनस आर्टीरियोसस से मैम कहां जाएगा? गिल्स के पास, ताकि ब्लड प्योरीफाई हो सके। गिल्स के पास जाएगा ताकि ब्लड प्योरीफाई हो सके। क्या ये बात समझ में आ गई? तो बॉडी से ब्लड इकट्ठा होता है, साइनस वीनोसस में जाता है। वीनोसस जो होता है वो रेफर ही हम करते हैं, बॉडी से आया हुआ जो ब्लड होगा उसको रेफर करते हैं। तो बॉडी से ब्लड आया साइनस वीनोसस से कहां गया? एट्रियम। एट्रियम से कहां गया? वेंट्रिकल। वेंट्रिकल से कहां जाएगा? कोनस आर्टीरियोसस में कलेक्ट होके फिर जाएगा गिल्स के अंदर, ताकि वहां पर जाकर प्योरीफाई हो जाए। ठीक है, so this is the structure of heart, this is the structure of heart in the Pisces. Fishes में इस तरीके का हार्ट होता है। ठीक है, हार्ट इन फिशेस ऐसा है। और कितने चेंबर्स दिख रहे हैं? This is one chamber, this is two chamber, so it is two chambered heart. हालांकि ये आपसे कोई पूछेगा नहीं, पर आपको पता होना चाहिए कि ये ये चीजें होती है। ठीक है, मतलब क्या नहीं पूछेगा, टू चेम्बर्ड तो पूछ सकता है, पर कोनस आर्टेरियोसस और साइनस वीनोसस के बहुत कम चांसेस हैं। ठीक है, अब मोनोकॉन्डाइलिक स्कल होता है और स्लाइमी ग्लैंड्स होते हैं present on the skin. Monocondylic का मतलब क्या होता है? मोनोकॉन्डाइलिक स्कल। अब हम बात कर रहे हैं पाइसिस। पाइसिस में ऑस्ट्रिक्थाइस, कॉन्ड्रिक्थाइस दोनों आएंगी, यानी कि बोनी फिशेस और कार्टिलेजिनस फिशेस दोनों आएंगी। तो मोनोकॉन्डाइलिक स्कल मतलब, मोनो का मतलब होता है, मोनो का मतलब होता है वन, वन, और हम बोल सकते हैं सिंगल। ठीक, कॉन्डाइलिक स्कल यानी कि कॉन्डाइल। ठीक है, हमारे पास भी होते हैं कॉन्डाइल, पर हमारे पास दो कॉन्डाइल है। ठीक है, मैं बताती हूँ कॉन्डाइल क्या है। Condyle is the place of attachment, वो जगह जहां पर जुड़ता है। कौन जुड़ेगा? स्कल जुड़ेगा। किससे जुड़ेगा? वर्टिब्रल कॉलम से, वर्टिब्रल कॉलम से। और जानते हो ये मोनोकॉन्डाइलिक स्कल कितना डिग्री का रोटेशन कराता है? 270 डिग्रीज का रोटेशन कराता है मोनोकॉन्डाइलिक स्कल। यानी अगर ये फिश की बॉडी है, ठीक है, ये फिश की बॉडी है, और यहां पर अगर आप हेड और स्कल देखोगे तो हेड कहां रहा होगा? ये वाला पोर्शन हेड रहा होगा, और फिर यहां पर वर्टिब्रल कॉलम इस तरीके से रही होगी। तो ये बेस जहां पर ये अटैच होगा, ये कोई एक ही बेस होगा जहां पर ये कॉन्डाइल प्रेजेंट होगा। ठीक है, इसे कहते हैं मोनोकॉन्डाइलिक स्कल। स्कल दो टाइप के होते हैं, डाइकॉन्डाइलिक एंड मोनोकॉन्डाइलिक। डाइकॉन्डाइलिक में दो कॉन्डाइल होते हैं जो अटैचमेंट करते हैं ब्रेन का वर्टिब्रल कॉलम से। पर फिशेस की बॉडी कैसी है, उनको तो ऐसे ऐसे जाना है, उनको थोड़ी ना इधर उधर करके देखना है तुम्हारे और हमारी तरह, तो उनके पास एक ही कॉन्डाइल दे रखा है। भाई ये ब्रेन है, इसको ब्रेन को वर्टिब्रल कॉलम के साथ अगर जोड़ना है, if this is the brain, मान लो if this is the brain and this is the vertebral column, तो ब्रेन के साथ वर्टिब्रल कॉलम को जोड़ने के लिए कोई एक ही कॉन्डाइल है।
Now that condyle is monocondylic skull. ऐसे स्कल को मोनोकॉन्डाइलिक स्कल कहते हैं। इतनी बात समझ में आ गई? ओके, चलिए आगे बढ़े। ये आ, मैं इससे पहले ये पढ़ाऊं, मैं आपको कुछ बता देना चाहती हूँ कुछ चीजें, है ना। तो I want to discuss anatomy, anatomy of Pisces. देखो जो फिशेज होती हैं उनकी बॉडी में क्या क्या होता है, एक बार मैं ये बता देना चाहती हूँ, बहुत जरूरी है। फिशेज की बॉडी में, फिश की भरपूर बॉडी जो हम बचपन से बनाते आ रहे हैं, नीचे से गड़बड़ है क्या? ठीक है, फिश की बॉडी ऐसी होती है। ओके, अब ये फिश का डोर्सल साइड है मान लो, और ये मान लो वेंट्रल साइड है, ठीक है। This is the eye of the fish, ठीक है, ये आईज है फिश की, और वो अपनी आईज से देख रही है कि आज आप लोग उसे क्या क्या बताकर जाओगे। This is the eye of the fish, all right. चलिए अब मुझे आपको क्या बताना है, फिश के फिन्स एनाटॉमी, है ना। तो देखो यहां पर जो फिन्स होते हैं वो पेयर्ड भी होते हैं, अनपेयर्ड भी होते हैं। तो मैं देख, आप ध्यान से देखना मैं फिन्स कहां कहां बना रही हूं, ठीक। दो फिन बनाए मैंने, कहां? डोर्सल साइड में, ठीक। एक तो ये दिख रहा है, दूसरा ये दूसरा फिन है, ठीक है, ये तीसरा फिन है, and here is one more fin over here. ये इतने फिन्स होते हैं, ठीक है। अब मैं आपको इन फिन्स के नाम बताती हूं, ठीक। फिर ये, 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 ठीक है। मैं वेंट्रल इरेज करके थोड़ा आगे लिख रही हूं क्योंकि मेरे पास जगह नहीं रहेगी। Meanwhile I want to also tell you this, ठीक है। चलिए लेट्स टॉक. ये वेंट्रल साइड है ना, डोर्सल साइड पे पेयर्ड फिन्स दिख रहे हैं, इन दोनों को कहते हैं, ये वाले को और ये वाले को कहते हैं डोर्सल फिन। क्या कहते हैं? Dorsal fin. आखिरी में जो होता है इसको कहते हैं कॉडल फिन, जो इसकी टेल में मिलेगा, ठीक है। ये वाला जो है ये यहां पर एनस होता है, है ना, तो यहां इसको कहते हैं एनल फिन।
ठीक। अब आगे वाला पेक्टोरल फिन, क्योंकि ये कंपैरेटिवली आगे, ये कंपैरेटिवली पीछे, this is pectoral fin and this is pelvic fin. Madam ये याद नहीं रहेंगे कौन सा पेक्टोरल है कौन सा पेल्विक है, मैं बताती हूँ। हमारी बॉडी में भी पेक्टोरल और, और पेल्विक है। हमारी बॉडी में ये वाला जो रीजन है, है ना, this is called as pectoral region, ठीक। और, अ, हिप्स वाला जो रीजन होता है वहां पर जो बोन होती है it is called as pelvic, ठीक है। तो पेल्विक और पेक्टोरल, हमारी बॉडी में आगे कौन है? पेक्टोरल, पीछे कौन है? पेक्ट-, अ, पेल्विक। ऊपर की तरफ बॉडी में पेक्टोरल, नीचे की तरफ बॉडी में पेल्विक। इनकी बॉडी में भी आगे की तरफ पेक्टोरल, नीचे की तरफ पेल्विक फिन, याद हो गया। एनस के पास जो है वो एनल फिन, पीछे कॉडल, टेल का मतलब ही होता है कॉडल, तो कॉडल फिन। डोर्सल साइड में जो है वो डोर्सल फिन। अब इनकी बॉडी में मैंने आपसे कहा था लेटरल लाइन पर सेंस ऑर्गन होते हैं, तो डोर्सल और वेंट्रल तो दिख रहा है। अब ये फिश ऐसी है, इसकी कोई लेटरल लाइन भी तो होगी। अगर मैं आपको लेटरल लाइन दिखाने की कोशिश करूं, सपोज करो ये इसकी लेटरल लाइन है, ठीक है, this is the lateral line for an instance, okay, this is the lateral line. तो इस लेटरल लाइन पर क्या प्रेजेंट होता है? लेटरल लाइन पर सेंस ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। This is, this is lateral line. ऐसी फिश की एनाटॉमी होती है, है ना। तो ये यहां पर माउथ दिख रहा है, आईज दिख रही है, ये माउथ, माउथ, आईज और दिस इज एनस, ठीक है, इजी। दिस इज, पता ही है यार, ये तो आई है, ये माउथ है, ये एनस है, ठीक है। ये मैंने बाद में क्यों बताया, क्योंकि आपको ऑलरेडी पता थे। फिन्स क्लियर हो गए, एक बार रिवाइज करेंगे, एक बार रिवाइज करेंगे फिन्स को। The upper one, the one which is on the anterior portion, आगे की तरफ जो फिन है, it is called as the pectoral fin. पीछे की तरफ जो है it is called as pelvic fin. और एनस के पास जो है it is called as anal fin. Tail का मतलब होता है कॉडल, कॉडल का मतलब ये होता है टेल, तो टेल में जो है it is the caudal fin, caudal fin. And dorsal side में जो है it is the dorsal fin, it is the dorsal fin. अभी इतनी बात समझ में आ गई, फिन्स तो नहीं भूलोगे। चलिए आगे बढ़े। ओके, अब ये वाली बात करते हैं। वर्टिब्रे इसके होते हैं एम्फियोसिलस। एम्फियोसिलस का मतलब क्या है? वर्टिब्रे का डिजाइन ऐसा होता है, मतलब वर्टिब्रा अगर मैं दिखाऊं, मान लो कि दिस इज द फिश, ठीक है, मान लो ये फिश है, तो इसकी बॉडी में वर्टिब्रल कॉलम देखो कैसे दिखेंगे, ऐसे दिखेंगे वर्टिब्रास। वन मिनट, देखना हाँ मैं क्या बताना चाह रही हूं, ऐसे नोटोकॉर्ड गई होगी, है ना, ऐसे नोटोकॉर्ड गई होगी, तो इस पर ये ऐसे ऐसे रहेंगे। मतलब मैं आपको क्या बताना चाह रही हूं कि इसका शेप ऐसा रहेगा, बाय कॉन्केव शेप के वर्टिब्रा होंगे, बाय कॉन्केव शेप के वर्टिब्रा होंगे। बात समझ में आ गई? बाय कॉन्केव शेप के वर्टिब्रा होंगे तो हम उसे कहेंगे कि इट इज एम्फियोसिलस टाइप। ठीक है, अगर मैं आपको फिश में बताऊंगी आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे, नहीं पूछेगा कोई, मतलब ड्रॉ करके नहीं पूछेगा कोई, पर आपको पता होना चाहिए एम्फियोसिलस टाइप का जो एम्फिसिलस टाइप का जो वर्टिब्रा है उसका मतलब है बाय कॉन्केव टाइप का वर्टिब्रा। वर्टिब्रा में ऐसे बाय कॉन्केव स्ट्रक्चर दिखेगा आपको, बाय कॉन्केव स्ट्रक्चर। ठीक है, both renal portal and hepatic portal system are found, यानी renal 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 portal and hepatic portal. ठीक है, रीनल का मतलब होता है किडनी और हेपेटिक का मतलब होता है लिवर। तो इसका जो ब्लड है वो जब प्योरीफाई होगा, यानी प्योरीफाई होने के लिए देखो एक तो जा रहा है गिल्स के पास तो ऑक्सीजन वहां से आ जाएगा, पर भाई कुछ तो खाएगी भी, तो ब्लड की जो भी एक्टिविटी है ब्लड रीनल यानी कि किडनी वाले जोन से और हेपेटिक यानी लिवर वाले जोन से जरूर क्रॉस करेगा। दूसरा hypophyseal portal system is also present. Hypophyseal, hypophyseal यानी कि ये जो ब्रेन के पोर्शन से, स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन के पोर्शन से भी ब्लड पास करता है, उसको बोलते हैं हाइपोफाइजियल पोर्शन। ठीक है, हाइपोफाइजियल पोर्टल सिस्टम। तो क्या याद रखना है, रीनल यानी कि किडनी के पास से ब्लड होता हुआ जाएगा, लिवर के पास ब्लड होता हुआ जाएगा यानी हेपेटिक, और हाइपोफाइजियल यानी कि ब्रेन, हाइपोफाइसिस होता है ना यहाँ पे, तो ब्रेन और और spinal cord, spinal cord, vertebral column, vertebral column से भी ब्लड पास करेगा, ऐसा नेटवर्क है। ठीक है, आगे किडनी मीजोनेफ्रिक होती है, अमोनोटेलिक होते हैं, शार्क्स यूरियोटेलिक होते हैं। मेरी बात समझो, कोई नहीं पूछेगा कि मीजोनेफ्रिक का मतलब क्या है, ठीक है, nobody is going to ask you what is the meaning of mesonephric. बस आपको याद रखना है कि जो इनकी किडनी है it is less advanced, लेस एडवांस्ड किडनी है तो उसे हम कहते हैं mesonephric kidney. You do not need to learn right now what is mesonephric, nobody is going to ask you. अगर किसी ने पूछा तो बस मीजोनेफ्रिक का नाम ज्यादा से ज्यादा पूछ सकते हैं। So it is less advanced type of kidney, तो जो इनकी मदद करने वाली है। यूरिया एक्सक्रीट करेंगे, अमोनिया एक्सक्रीट करेंगे, बस उतना हमें याद रखना है, ठीक है। पहले आप इतना लिख लो, है ना, ये जरूर लिख लेना और इसको ऐसे ही लिखना जैसे मैंने लिखा है, तो आपको याद रहेगा किसका मतलब क्या है। Noted down, biconcave shape भी लिखो, डन, ओके। नाउ आगे बढ़ते हैं, लेकिन यहां पर अमोनोटेलिक और यूरियोटेलिक का मालूम है ना, ये लिख लेना अगर नहीं मालूम है किसी को। अमोनोटेलिक मतलब वो एनिमल्स जो अमोनिया एक्सक्रीट करें, अमोनिया एक्सक्रीट करें। यूरियोटेलिक मतलब वो ऑर्गेनिजम्स जो यूरिया यूरिया जो है उसे as a nitrogenous waste excrete out करें। ये दोनों बात समझ में आ गई, आगे बढ़ते हैं। ये डायग्राम सबने बना लिया था ना, नहीं बनाया है तो बनाना है, ठीक है। चलिए नाउ अब हम बात करेंगे कॉन्ड्रिक्थाइज की। हमने देख लिया कि पाइसेस में क्या होगा, कैसा होगा, सारे फीचर्स हमने कंप्लीट कर लिए। अब हम स्पेसिफिकली कॉन्ड्रिक्थाइज की बात करेंगे तो कॉन्ड्रिक्थाइज जो होती है वो कार्टिलेजिनस फिश होती है, यानी कि पूरी बॉडी किस चीज की बनी है, कार्टिलेज की। इनफैक्ट वर्टिब्रल कॉलम भी कार्टिलेज की बनी है, ऑल राइट, कार्टिलेज की बनी हुई वर्टिब्रल कॉलम होगी। So Chondrichthyes are cartilaginous fishes, यानी कार्टिलेज की बनी हुई। कहां पाई जाती है? मरीन एनिमल्स होती हैं। कहां पाई जाती हैं? मरीन वाटर में, ठीक। अब ये सारी चीजें मैं आपको बता देती हूँ, है ना, समझा देती हूँ। मतलब हेडिंग डाल लो कॉन्ड्रिक्थाइज, ठीक है। तो कॉन्ड्रिक्थाइज में देखो क्या क्या याद करना है, फिर बोलोगे नहीं तो बहुत लंबे नोट्स हो गए मैम। पहली चीज कार्टिलेज की बनी है तो कार्टिलेजिनस, कार्टिलेज की बॉडी है, कार्टिलेजिनस, ठीक है। दूसरा, फिश का स्ट्रक्चर हमने बचपन से पढ़ा है, एक हैबिटेट एंड अडेप्टेशन करके हमारा सेवेंथ एट्थ एट्थ क्लास में चैप्टर हुआ करता था, वहां हमने पढ़ लिया था कि जो फिशेस होती हैं उनकी बॉडी स्ट्रीमलाइंड होती है। स्ट्रीमलाइंड बॉडी का मतलब होता है इस तरीके की बॉडी, यानी कि जो आगे पीछे से क्या हो, नैरो हो। तो वो स्ट्रीमलाइन क्यों है, इस तरीके की क्यों है, ये नैरो नैरो पोर्शन क्यों है, ताकि वो आसानी से स्विम कर सके। For it is for swimming, swim करने के लिए स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है। तो स्ट्रीमलाइन बॉडी और कहां पाई जाती है, मरीन वाटर में, मरीन वाटर में पाई जाती है। कौन सी, कार्टिलेजिनस फिशेस, ठीक है। इसके बाद कार्टिलेजिनस फिशेस जो होती हैं इनके पास भी गिल्स प्रेजेंट होंगे, लेकिन ऊपर कोई कवरिंग नहीं होती, ठीक है, यानी ऑपरक्यूलम नहीं होता। आपने देखा है फिश में गिल्स के ऊपर एक कवर होता है जिसे हम ऑपरक्यूलम कहते हैं, है ना, पर इनके पास नहीं होता। So they have gills without any covering और ऑपरक्यूलम। ऑपरक्यूलम इनके पास नहीं होता, ठीक है। अब इनका गिल्स फंक्शनल कैसे होता है, ठीक है, अरे ठीक है, कैसा इनका गिल्स फंक्शनल होता है वो देखो। गिल्स में, गिल्स यहां प्रेजेंट है, किसकी बात कर रहे हैं, कॉन्ड्रिक्थाइज। वाटर एंटर कैसे करता है, water enters through the mouth. ये पानी है ना, तो पानी में कैसे एंटर करेगा, water enters through the mouth, mouth से वाटर एंटर करेगा बॉडी के अंदर, ठीक है, एक्सचेंज हो जाएगा गैसेस का और फिर यहां से बाहर आ जाएगा, गिल्स से बाहर आ जाएगा। So water enters through mouth, mouth से वाटर अंदर गया और यहां गिल्स से बाहर आ गया, comes out, water comes out, नहीं तो पता नहीं क्या समझ लोगे, है ना, water comes out from gills. इतनी बात समझ में आ गई। अब आप देख रहे हो मैंने इसका माउथ कहां पर बनाया, अगर ये डॉर्सल पोर्शन है, ये वेंट्रल पोर्शन है, तो मैंने वेंट्रल पोर्शन पे माउथ बनाया है। एक्सक्लूसिव कैरेक्टरिस्टिक वेंट्रल पोर्शन पर माउथ होता है, माउथ ऑन वेंट्रल पोर्शन। अब जिसको प्रॉब्लम है कि मैम वेंट्रल और वो याद नहीं रहता, डॉर्सल, वेंट्रल आगे का पोर्शन, हमारा भी ये पोर्शन वेंट्रल पोर्शन है, पीछे का पोर्शन इज डॉर्सल पोर्शन, तो इसकी बॉडी में वेंट्रल पोर्शन पर माउथ होगा, ठीक है, वेंट्रल पोर्शन पर माउथ होगा। ये कुछ बेसिक फीचर्स हैं, आगे भी मैं आपको इसके फीचर्स बताती हूँ, पहले इतना पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखो मरीन एनिमल्स हैं, कार्टिलेज की बनी हुई बॉडी है, मरीन एनिमल कार्टिलेज की बनी हुई बॉडी, नोटोकॉर्ड जीवन भर परसिस्ट करेगी, throughout the life they persist, the notochord persist, ठीक है। And the jaws are powerful, mouth is located ventrally. Jaws इसके पावरफुल होते हैं, क्यों भाई, है तो ये कौन सा ऑर्गेनिज्म, Gnathostomata में, यानी कि जॉ वाले ही तो ऑर्गेनिजम्स हैं और इनके जॉ हैं स्ट्रॉन्ग। एग्जाम्पल मालूम है क्या याद रख सकते हो, शार्क, शार्क खा जाती है भाई, तो जॉज कैसे है, पावरफुल है, पावरफुल जॉज। एंड वेंट्रली यानी आगे की तरफ माउथ होगा, अगर ये वेंट्रल पोर्शन है, ये डोर्सल पोर्शन है, तो यहां पर माउथ होगा। और एंडोस्केलेटन कार्टिलेज का ही बना होगा, पूरा स्ट्रक्चर बॉडी में कार्टिलेज ही है, no bone is present. Notochord जीवन भर परसिस्ट करेगी, नोटोकॉर्ड नहीं जाएगी, ठीक है, it will not be replaced in these fishes. फिर आप बोलोगे मैम अभी आपने थोड़ी देर पहले हमसे कहा था कि मोनोकॉन्डाइलिक स्कल है, तो भाई जहां कॉन्डाइल, जहां पे वर्टिब्रल कॉलम होगी वहां कॉन्डाइल मिलेगा।
तो पाइसेस में तो ऑस्ट्रिक्थाइज और कॉन्ड्रिक्थाइज दोनों आते हैं, तो हम दोनों की इंक्लूसिव बातें कर रहे थे। यहां पर हम बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली कार्टिलेजिनस फिशेस यानी कि कॉन्ड्रिक्थाइज की। तो कॉन्ड्रिक्थाइज में नोटोकॉर्ड रहेगी, वेंट्रल पोर्शन पे माउथ होगा, माउथ शार्क का बहुत पावरफुल है, खा जाती है, और endoskeleton is made up of cartilage, marine water में पाई जाएंगी। इतनी बातें क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं डायग्राम भी आपको बताऊंगी। पहले टीथ की बात कर लेते हैं। टीथ जो है वो प्लेकॉइड स्केल्स के बने। चलो डायग्राम ही बता देती हूँ, है ना, डायग्राम ही बता देती हूँ। Let's make the structure. खतरनाक होती है शार्क, है ना, इसके पास होते हैं टीथ। शार्क के पास क्या होते हैं? टीथ होते हैं इस तरीके से, ठीक है। So it has teeth in it. और इसके स्केल्स जो है वो कैसे होते हैं, देखो ऐसे स्केल्स होते हैं, ठीक है। लेकिन these scales are very small, these scales are very small, ठीक है, बहुत स्मॉल स्केल्स होते हैं। अगर आप रियल पिक्चर देखोगे तो देखो ये वाली, इसमें आपको कहीं स्केल्स दिख रहे हैं? नहीं दिख रहे, कहीं पर भी स्केल्स नहीं दिखने वाले हैं, कहीं भी नहीं दिख रहे स्केल्स, ठीक है। और अभी हमने पढ़ा कि फिशेस में फिन्स कहां कहां होते हैं, दो होते हैं डोर्सल फिन, तो ये हमने बना लिया डोर्सल फिन, ठीक। ये हमारा हो गया कॉडल फिन। कॉडल फिन थोड़ा बड़ा बना दूं, this is the caudal fin, caudal तो टेल में होता है, this is the pectoral fin, pelvic fin नीचे, तो पेल्विक फिन ये है, ठीक है। Now this is anal fin and this is caudal fin. Clear? Mark कर दूं इन दोनों? अच्छा मार्क तो कर लूंगी। लेटरल लाइन प्रेजेंट है तो लेटरल लाइन भी बना देते हैं। अभी हमने देखा है ना lateral line, this is the lateral line जहां पर सेंस ऑर्गन्स प्रेजेंट होंगे। किसी को कोई दिक्कत है इतने में? आईज दिख रही है, माउथ दिख रहे हैं, यहां पर एनस होगा, यहां पर एनस भी होगा, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम इसके अंदर प्रेजेंट है। मार्क कर दूं इतना? चलिए मार्क कर देते हैं, रिवाइज भी हो जाएगा, है ना। अरे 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 ओके ओके, है ना। ये हमने बनाई है क्या? ये हमने बनाई है लेटरल लाइन, और इसके हमें ये भी तो मार्क करने हैं, ठीक है। टीथ मार्क करने हैं, आई मार्क करनी है, वेंट्रल माउथ मार्क करना है। चलिए अब देखो, ध्यान से देखना है ना, इंपॉर्टेंट है। Dorsal fin, कॉडल फिन, सबकी कॉपी में होना चाहिए, anal fin, then this is pelvic fin, these are placoid scales. कौन से स्केल्स होते हैं? प्लैकॉइड स्केल, और इन्हीं प्लैकॉइड स्केल से इसके टीथ भी बने होते हैं। तो teeth made up of placoid scales, ठीक है। अरे यार यहाँ पे माउथ लिखना था, वन मिनट, ये मैंने एरो माउथ के लिए बनाया था, माउथ लिख देती हूँ। This is mouth and these are teeth made up of placoid scales, ठीक है। चलिए अब ये आईज दिख रही है तो आईज तो मार्क कर ही लोगे, नहीं भी बताऊंगी तो। This is pectoral fin, ठीक है, ये क्या है? पेक्टोरल फिन। और कुछ तो नहीं बचा मार्क करने के लिए, तो आपने फिन सारे देख लिए। These are dorsal fins, these are dorsal fins, dorsal fins, caudal fins, caudal fins, anal fins and pelvic fins and pectoral fins and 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 not to forget, not to forget lateral line. This is lateral line, जहां पर क्या प्रेजेंट होंगे? सेंस ऑर्गन्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। चलिए, और प्लैकॉइड स्केल्स को तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है, प्लैकॉइड स्केल्स तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और टीथ जो है वो भी प्लैकॉइड स्केल्स के बने हैं, ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लैकॉइड स्केल कैसा दिखता है? Placoid scales looks somewhat like this, ऐसा नुकीला है ना, ट्रायंगुलर नुकीला सा, ऐसा ट्रायंगुलर और नुकीला सा, ऐसा दिखता है प्लैकॉइड स्केल, ठीक है। पूरी बॉडी ऐसी होती है, बट इनकी विशेषता क्या है? What is the importance of these scales? That these scales are very small, you can not see them, तो इसीलिए शार्क की बॉडी स्मूथ दिखती है, स्केल्स नहीं दिखते, ठीक है। Very small, very small scales. कैसे स्केल्स हैं? बहुत स्मॉल स्केल्स हैं, ठीक है। समझ में आ गई इतनी बात? चलिए नोट कर लीजिए, इतना फटाफट से नोट करिए। डन, ओके, ये हो गई बात। अब अब इतना पढ़ लेते हैं हम पहले, ये भी हमने बात कर ली थी, ये बात कर ली है, इसको पढ़ लेते हैं, ठीक है। सी, Teeth are modified placoid scale, मालूम है आपको इनके स्केल्स जो ट्रायंगुलर दिखते हैं वो छोटे छोटे से, उनकी वजह से it is made up of placoid scales, backwardly directed, पीछे की साइड कोनिकल रहते हैं ना। किडनीज मीजोनेफ्रिक होती हैं, यानी कि लेस एडवांस्ड किडनीज है इनके पास। स्किन टफ होती है, containing minute placoid scale, placoid scale बहुत छोटे छोटे से हैं, स्किन इनकी बढ़िया जोरदार टफ है। Gill slits are separate and without operculum except in chimeras. अब मैंने आपको बता दिया था कि कोई ऑपरक्यूलम नहीं होगा, आगे ही बता दिया था। सो गिल्स के पास कोई गिल कवर प्रेजेंट नहीं होता, ये मैंने आपको यहीं बता दिया था, है ना। आ, ये कहा have gills without any covering या फिर ऑपरक्यूलम, ऑपरक्यूलम या कवरिंग नहीं रहेगी, सीधे गिल्स रहेंगे। वहां से पानी कैसे आया वो भी मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं। अब इनके पास एयर ब्लैडर नहीं होता, ठीक है। एयर ब्लैडर किस काम आता है? जब फिश स्विम करती है पानी में तो उसको कभी-कभी रुकना भी रहता है, तो रुकती है जब तो वो एयर जो है उसकी मतलब उसे कांस्टेंट बनाए रखती है। अगर एयर ब्लैडर नहीं होगा तो जो हमारी शार्क है या जो भी हमारी फिश है वो क्या हो जाएगी, सिंक हो जाएगी। तो आपको पता है कभी भी शार्क रेस्ट नहीं कर सकती, यानी उसको कॉन्स्टेंटली स्विम करते रहना पड़ता है क्योंकि उसके पास एयर ब्लैडर प्रेजेंट नहीं है। सो एयर ब्लैडर और स्विम ब्लैडर जैसे हम कहते हैं जो स्विम करने में मदद करता है, it is absent. So they have to swim constantly to avoid sinking. ये कहीं देखो बॉडी इनकी हैवी है, एयर ब्लैडर है नहीं जो स्विम करने में मदद करे, हैवी होने की वजह से बॉडी अगर ये स्विम नहीं करेंगे तो पानी में नीचे बैठ जाएगी और ये सिंक हो जाएंगे, डूब जाएंगे, और डूबना तो है नहीं, तो क्या करना पड़ेगा, हमें कॉन्स्टेंटली स्विम करना पड़ेगा। अगर नीट एग्जाम क्वालिफाई करना है और डूबना नहीं है तो कॉन्स्टेंटली हमको पढ़ते रहना पड़ेगा, कॉन्स्टेंटली हमको आगे बढ़ते रहना पड़ेगा। ऑल राइट, ये चीज हमें कौन सिखाता है? फिशेस, कॉन्ड्रिक्थाइज, शार्क ने सिखा दिया। चलिए now heart is two chambered. Heart मैं आपको बना के बता चुकी हूं कैसा टू चेम्बर्ड हार्ट होगा, one auricle and one ventricle, you already know that, है ना, दोबारा नहीं बना रही हूं। Organisms belong to this class are called cold blooded. Cold blooded का मतलब क्या होता है, वो अपना कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर नहीं रख पाते, ठीक है, they lack capacity to regulate their body temperature, बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग इनका बॉडी टेम्परेचर रहेगा, तो इन्हें हम कोल्ड ब्लडेड कहते हैं। लेकिन टेक्निकल टर्म क्या होता है, पोइकिलोथर्मस, ठीक है। तो कोल्ड ब्लडेड मैं यहां लिख दूं, यहां लिख देती हूं, कोल्ड ब्लडेड को, वैसे ये तो बताना नहीं चाहिए आपको मालूम है, कोल्ड ब्लडेड को पोइकिलोथर्मिक कहते हैं, पोइकिलोथर्मिक कहते हैं, और वार्म ब्लडेड को, वार्म ब्लडेड को होमियोथर्मिक कहते हैं।
होमियोथर्मिक कहते हैं, ठीक है। पोइकिलोथर्मिक होते हैं। ऑर्गेनिजम्स आर प्रीडेशियस, यानी दूसरों का शिकार करके खाना खाते हैं, ठीक है। तो ये शिकार करने वाले होते हैं। कैसे होते हैं? शिकार करने वाले, शिकार करने वाली फिशेज होती हैं, ठीक है। तो इसीलिए इनके पास होता है इलेक्ट्रिक ऑर्गन, जैसे टॉर्पिडो में होता है, and some possess poisonous sting, जैसे ट्राइगॉन में होता है। बहुत सारा कोई नहीं पूछने वाला है, लेकिन आपको इसकी टेल में भी नजर आता है इलेक्ट्रिक ऑर्गन और पॉइजन स्टिंग, जो क्या करेगा, अपने शिकारी को मार के उसे हार्म करके उसे खाने में मदद करेगा। इतनी बात समझ में आ गई। तो इसमें से आपको क्या क्या लिखना है, ये वाला पॉइंट लिखना है, इसमें हार्ट टू चेम्बर तक लिखना, स्विम ब्लैडर एब्सेंट है, ये वाला पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, पोइकिलोथर्म्स होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको सब कुछ लिखना पड़ेगा। लिख लिया, डन, ये दोनों बात पता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये बना लिया था सबने, है ना? I hope बनाया है सबने। This is shark, this is shark, done. आगे बढ़े, चलिए। सेक्सेस कैसे होते हैं? Separate. So they show sexual dimorphism, यानी कि मेल अलग और फीमेल अलग, ठीक, मेल अलग और फीमेल अलग। मेल की बॉडी में क्या प्रेजेंट होता है? मेल की बॉडी में होते हैं क्लास्पर्स, ठीक है। मान लो ये मेल शार्क है, है ना, चोंच जैसी लग रही है वैसे तो, ये ऐसा लग रहा है कि मैंने पैरेट ही बना दिया हो, ठीक है, ऐसा माउथ होता है ना। तो मान लो ये मेल है, अरे यहां तो फिन्स बनेंगे ना। If this is a male, एक एक ये फिन, एक ये फिन। अब बोलते जाओ कौन सा कौन सा फिन है, कौन सा वाला, फटाफट से बताओ, रिवाइज करो। जो ऊपर है पेक्टोरल, जो नीचे है पेल्विक, उसके बाद कॉर्ड वो एनल फिन, उसके बाद कॉडल, कॉडल यानी कि टेल वाला, this is the caudal fin. Then we have dorsal fin, these are the dorsal fin. Pectoral, pelvic, anal, caudal, dorsal, यही फिन होते हैं। एनस के पास में, एनस के पास में यहां पर एक स्ट्रक्चर होता है, इस स्ट्रक्चर को कहते हैं कैस्पर्स। कैस्पर्स, कैस्पर्स वो जगह है जहां से मेल गैमीट रिलीज होंगे, ठीक है। Male gamete release from here, male gamete release from here, यहां से मेल गैमीट रिलीज होते हैं, ठीक है। और they are used in copulation. तो पता है क्या करते हैं, मेल गैमीट यहां से ही अपना कैस्पर खोलेगा, इसमें से मेल गैमीट रिलीज होंगे। और ये फीमेल है अगर, ये अरे बर्ड जैसा फेस क्यों बन जाता है, ठीक है, ये फीमेल है, ठीक, ये इसके डॉर्सल फिन, ये इसका पोस्ट एनल, आ, मतलब एनल फिन, ये आ, कौन सा पेल्विक, ये पेक्टोरल, ये कॉडल फिन, ठीक है। इसके क्लोएका में फीमेल के पास क्या होगा, दिस इज फीमेल, तो फीमेल के पास होएगा क्लोएका। फीमेल का जो क्लोएका वाला एंड है वहां से ये कैस्पर्स के थ्रू इसके ऊपर मेल जो है वो यहां, मेल क्या करेगा, मेल का कैस्पर यहां आएगा, ठीक है, मेल की बॉडी का, मेल बॉडी यहां आएगी, मेल का कैस्पर यहां आएगा, और ये जो ओपनिंग आपको दिख रही है ये वाली ओपनिंग में डिपॉजिट कर देगा अपने मेल गैमीट, ठीक है। अब क्या होगा कि ये जो फीमेल है इसकी बॉडी में देखो ध्यान से देखना क्या किया मैंने, मेल गैमीट चले गए, मेल गैमीट कहां पर जाएंगे, फीमेल की बॉडी में क्लोएका है, मेल की बॉडी में क्या है कैस्पर, कैस्पर ने क्लोएका के अंदर डिपॉजिट कर दिए मेल गैमीट। अब क्या होगा, ये मदर की बॉडी है, this is the body of the mother, है ना, ये बॉडी है मदर की, इसके अंदर मेल गैमीट आ गए, ये येलो वाले मैंने बना दिए मेल गैमीट, और ब्लू वाले मैं बता, बना देती हूँ फीमेल गैमीट, ठीक। अब क्या करेगा, फर्टिलाइजेशन यही हो जाएगा, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन अगर यहां हो रहा है तो हम क्या बोलेंगे, इंटरनल फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन कैसा हुआ, बॉडी के अंदर, तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन हुआ। इसके बाद ऐसा नहीं है कि इसमें एग्स प्रोड्यूस नहीं होते, एग्स प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन ये एग को पानी में रिलीज नहीं करती है। Female shark does not release its egg, अपने एग्स को अपने अंदर रखी रहती है, ठीक है। और फिर जब ये एग्स बन जाते हैं, अब ये मैंने एग्स बना दिए, ठीक है, दीज आर एग्स. तो पूरा डेवलपमेंट इसने कहां कराया, पूरा डेवलपमेंट इसने अपनी बॉडी के अंदर एग्स रख के करवाया, जो कि फर्टिलाइज्ड एग्स थे, तो अंदर बॉडी के रख के करवाया, तो उसे क्या बोलेंगे, इंटरनल डेवलपमेंट। इसीलिए इसमें इंटरनल डेवलपमेंट होता है। बाकी फिशेस में क्या होता है, एक्सटर्नल डेवलपमेंट होगा, आ, इंटरनल वो होगा, हाँ internal, indirect development, direct development, internal fertilization हो गया, और डेवलपमेंट भी इसकी बॉडी के अंदर ही होगा, ठीक है। ज्यादातर दे आर वाइवीपैरस। हाँ, तो एग इसने अपनी बॉडी के अंदर रखे, एग प्रोड्यूस हुए थे तो ओवीपैरस होना चाहिए था, मैं ये बता रही थी, सॉरी। इंटरनल फर्टिलाइजेशन तक क्लियर है। एग अपनी बॉडी में रखी रही तो बॉडी के अंदर ही इसने एग को प्रोड्यूस कराया और फिर उससे ऑर्गेनिज्म बाहर निकले, तो इसे हम इसीलिए वाइवीपैरस कहते हैं, ना कि ओवीपैरस। एक्चुअली में नेचर उसका ओवीपैरस ही है, पर उसने अपने एग्स रिलीज नहीं किए, उसने अपनी एग्स अपनी बॉडी में रखे, इसीलिए इसे हम कहते हैं वाइवीपैरस ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। और फिर सीधे यहां से छोटी छोटी शार्क रिलीज होंगी, ठीक है, सीधे यहां से छोटी छोटी शार्क रिलीज होंगी, बेबी शार्क, बेबी शार्क, This is baby shark, baby shark, baby shark. ठीक है, तो क्या क्या पढ़ा हमने? सेक्सेस सेपरेट है, शो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, मेल और फीमेल अलग अलग। मेल के पेल्विक फिन के पास, ठीक है, पेल्विक फिन के पास, पेल्विक फिन ये वाला था ना, इस फिन के पास ही बनाया हमने क्लैस्पर। क्लैस्पर्स होते हैं which are used in copulation, जो मेल गैमीट डिपॉजिट करते हैं। फीमेल गैमीट में कहाँ डिपॉजिट करते हैं? क्लोएका। ठीक है, एंड फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल, क्योंकि फ्यूजन इसकी बॉडी के, फीमेल की बॉडी के अंदर फ्यूजन हुआ तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। नोट कर लिया इतना, ठीक है। आगे many of them are viviparous, तो ये अपने एग्स अपनी बॉडी के अंदर रखती है और सीधे इसमें से बेबी शार्क बाहर आती है। ठीक है, क्या बाहर आती है? बेबी शार्क, इसीलिए हम इसे कहते हैं that they are viviparous. फटाफट से एनसीईआरटी के एग्जांपल्स देख लिए, देख लीजिए। स्कोलियोडॉन यानी कि डॉग फिश, प्रिस्टिस यानी कि सॉफिश, ट्राइगॉन बहुत फेमस है जो कि है स्टिंगरे, एंड कैरकैड्रॉन होती है which is great white shark. ठीक है, great white shark. These are the examples आज जो आपको अपने कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है। फटाफट से लिखो स्कोलियोडॉन, प्रिस्टिस, ट्राइगॉन, क्रैकोडॉन, और इन सबके साथ इनके कॉमन नेम भी लिखोगे। स्कोलियो, स्कोलियोडॉन के साथ लिखोगे डॉगफिश, प्रिस्टिस के साथ लिखोगे सॉफिश, ट्राइगॉन के साथ लिखोगे स्टिंगरे, और कैरकैड्रॉन के साथ लिखोगे ग्रेट व्हाइट शार्क। ये मेंशन करना ही है, याद करना है। देखो अब अगर फाइलम वन से काउंट करोगे तो अभी तक आपके पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो चुके हैं, पर आपने उसको इतनी बार पढ़ लिया है कि वो एग्जाम्पल्स आपको डेफिनेटली याद होने लग गए होंगे। मैं नहीं कहती कि आज ही सारे याद हो जाएंगे, बिल्कुल जैसे ही आपने ये पढ़ा आज ही पूरे सारे रिवाइज कर लेना पॉरीफेरा से अभी तक के एग्जाम्पल, प्रॉब्लम आएगी और ये बहुत नेचुरल है। अगर आपसे कोई ऐसा कह रहा है कि हम बिल्कुल आज याद करा देंगे पूरे सारे, तो वो गलत है। प्रॉब्लम्स आएंगी, धीरे धीरे करके याद होगा। और ये जो हमारी प्रैक्टिस है ना कि कमेंट सेक्शन में लिखो, कॉपी में लिखो, नोट्स में लिखो, चार बार बोलो, डायग्राम बनाओ, ये सब क्यों है? ताकि हम पूरा का पूरा याद कर सकें। क्लियर? तो लिखना जरूर है। At the end of the day हमारे पास बहुत बड़ी लिस्ट होगी चैप्टर जब हम खत्म करेंगे, और हम बहुत जल्दी इसे खत्म करने वाले हैं। क्लियर हो गया? चलिए, so now here we are done with today's session. आप इन सारे सेशंस को रिवाइज कर सकते हैं। कहां पर, कहां पर, कहां पर? यूट्यूब पर कर लीजिए, ऐप में कर लीजिए, या हमारी official website which is W W dot magnet brains dot com. जैसे ही आप वहां जाएंगे तो आपको ये सब टॉप कोर्सेज हमारे दिखने लगेंगे। चाहे आपको सीबीएसई पढ़ना हो, एनटीएसई पढ़ना हो, ओलंपियाड, सीयूईटी, आईआईटी जेईई या नीट। जैसे हम नीट पढ़ रहे हैं, नीट पे क्लिक करोगे तो आपको नीट के सारे सब्जेक्ट्स, उनके फैकल्टीज, टीचर्स के आइकन्स दिखने लगेंगे। वहां से जाकर आप रिवाइज कर सकते हो। और मैं तो आपसे बोलूँगी जब भी आपको रिवाइज करना हो तो आप सेशन से ही रिवाइज किया करो, आपको एक एक डिटेल बहुत अच्छे से रिवाइज हो जाएगी। भले ही सेशन को स्पीड वन पॉइंट सेवन फाइव या फिर टू एक्स करके देख सकते हैं, ठीक है। और ये बिल्कुल मत भूलना कि इतनी सारी चीज़ें तो आपको मिल रही हैं, लेकिन कैसे मिल रही हैं? हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट। ना आपको कुछ कूपन लगाना है, ना आपको कुछ खरीदने की ज़रूरत है। It is absolutely available hundred percent free of cost, पूरे कोर्सेज जो भी आपको Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पर मिलेंगे। आपको क्या करना है, लाइक कर देना है वीडियो को। अगर, अगर आपको मेरी सारी बातें समझ में आ गई, सब कुछ मतलब क्लियर हो गया, ट्रांसपेरेंटली आपको सेशन टॉपिक क्लियर हो गया है, तो मेरी मेहनत इतनी ही थी, इस चीज़ के लिए लाइक कर देना और शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स, सिबलिंग्स और क्लास नाइन के स्टूडेंट्स के साथ स्पेशली, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को, नहीं तो हमारा जो इंपॉर्टेंट मैं आगे बता रही थी ना गाइडेंस सेशन है वो मिस हो जाएगा यार, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और इसके अलावा आप हमें अदर सोशल साइट्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे यूट्यूब पर तो आप सब्सक्राइब कर ही लेंगे, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर। So you can connect with us on and off the stage over these sites. मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, take care and keep studying.